हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं Tata Motors and Tata power के स्टॉक के बारे में। फ्रेंड्स आज आपको देखने को मिलेगा Tata Motors का स्टॉक काफ़ी बढ़िया कर रहा था, फाइव हंड्रेड रुपीज़ के अबाव देखिए ओपनिंग हुई एंड कह सकते हैं कि रिजल्ट्स पे जो स्टॉक ने आज एक रिएक्शन दिया वो काफ़ी पॉजिटिव था, एक बहुत बड़ी बात है। एंड TATA POWER बहुत बढ़िया करता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड मुझे लग रहा है कि देखिए TATA POWER के अंदर जो तेज़ी गायब हो गई थी या फिर कह सकते हैं जो मुनाफा वसूली थोड़े दिन तक हावी रही है, वो मुनाफा वसूली जाती हुई देखने को मिली है। एंड दो से तीन एक बढ़िया खबरें भी देखिए निकल के आई है इन दोनों स्टॉक्स के ऊपर। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर आप देखिएगा क्योंकि ये जो खबरें हैं ये काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ है। इन्हें पॉजिटिव न्यूज़ का एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ सकता है स्टॉक के ऊपर। तो वीडियो को पूरा आप ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स चैनल से फर्स्ट टाइम अगर आप जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगता है तो वीडियो को लाइक करके एंड चैनल को सब्सक्राइब करके आप ज़रूर जाइएगा। सो फ्रेंड्स सबसे पहले TATA POWER के ऊपर बात करते हैं। TATA POWER आज काफ़ी ज़्यादा बढ़िया करता हुआ देखने को मिला एंड आपको देखने को मिलेगा शुरुआत में एक गैप अप ओपनिंग हुई एंड स्टॉक के अंदर अगर आप देखेंगे जो हाई बना है आज का वो बना है करीबन दो सौ पैंतीस रुपये का। हाँ, उन लेवल्स के आसपास क्लोजिंग नहीं दे पाया, थोड़ा बहुत आपको कंसोलिडेशन देखने को मिला, थोड़ी बहुत कह सकते हैं कि ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग आई। बट मेनली अगर हम देखते हैं तो TATA POWER ने आज काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन करके दिखाया एंड कह सकते हैं कि एक्सपेक्टेड था। जो स्टॉक यहाँ पे देखिए तेज़ी कर रहा था एंड जिस तरह की खबरें निकल के आ रही थी उसके कारण दोस्तों TATA POWER ने एक बढ़िया मूव दिया है। लास्ट फाइव डेज में आपको देखने को मिलेगा पॉइंट सेवन सेवन परसेंट की तेज़ी है एंड लास्ट वन मंथ में आपको देखने को मिलेगा अराउंड छत्तीस परसेंट आपको ये स्टॉक बढ़ता हुआ देखने को मिल गया है लास्ट वन मंथ के अंदर। एंड ये बड़ी बात है, याद रखिएगा वन मंथ के अंदर इतना बढ़ना स्टॉक डेफिनेटली फ्रेंड्स एक बहुत बढ़िया बात है। एंड TATA POWER फ्रेंड्स वो आपको आज करता हुआ देखने को मिला है, करीबन छत्तीस परसेंट एक महीने के अंदर बढ़ता हुआ देखने को मिला है। काफ़ी सारे फैक्टर थे जिसको देखिए स्टॉक ने इन किया। बट अब इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, इंपॉर्टेंट चीज़ फ्रेंड्स ये है कि यहाँ से TATA POWER कहाँ तक जाएगा। एंड दो तीन खबरें हैं जो यहाँ पे आ, कह सकते हैं कि बढ़िया है टोटल दोनों स्टॉक्स पे, लेकिन TATA POWER पर क्या बढ़िया खबरें निकल के आई है सबसे पहले आप ये देख लीजिए। सो फ्रेंड्स TATA POWER के लिए एक पॉजिटिव न्यूज़ है, वेरी पॉजिटिव मैं इस न्यूज़ को कह सकता हूँ। इससे बढ़िया खबर फ्रेंड्स TATA POWER के लिए निकल के नहीं आ सकती है। वेरी गुड न्यूज़ दोस्तों जो निकल के आई है इसके मुताबिक फ्रेंड्स एक ब्लैक रॉक कंपनी है, ब्लैक रॉक देखिए यहाँ पे निवेश कर सकता है TATA POWER के ग्रीन बिजनेस, यानी जो कंपनी का रिन्यूएबल बिजनेस है। एंड कह सकते हैं कि देखिए कंपनी का मेन फोकस है इस का, इस आ, कह सकते हैं पूरे सेक्टर के ऊपर। एंड इंपॉर्टेंट क्या है, TATA POWER जिस तरह से देखिए अपने रिन्यूएबल बिजनेस को बढ़ाने का काम कर रहा है, जिस तरह से फोकस कर रहा है कि यहाँ से हम अपने बिजनेस को किस तरह से और ऊपर लेके जाए। इंपॉर्टेंट क्या है, दो तीन चीज़ें याद रखिएगा फ्रेंड्स। इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे पहली बात तो ये है कि जिस तरह से देखिए यहाँ पे लोग आपको शिफ्ट होते हुए देखने को मिल रहे हैं एंड रिन्यूएबल बिजनेस के ऊपर देखिए मेनली फोकस रहेगा। यहाँ पे सोलर पावर प्लांट देखिए जिस तरह से TATA POWER का बिकता हुआ देखने को मिलता है, जिस तरह से इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए ये चार्जिंग स्टेशंस बना रहे हैं, तो याद रखिएगा फ्रेंड्स ये जो पूरा सिनेरियो क्रिएट हो रहा है वो TATA POWER काफ़ी सोच समझ के कर रहा है। टाटा पावर्स के जितना देखिए मुझे बढ़िया मैनेजमेंट अभी मार्केट में नहीं दिखता है। अगर TATA POWER को यहाँ कंपैरिजन करता हूँ मैं बाकी सारी पावर सेक्टर की कंपनी से, TATA POWER के पास बेस्ट मैनेजमेंट है एंड मैनेजमेंट के साथ साथ फ्रेंड्स वो सोच समझ के काम कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि देखिए क्विक डिसीजन मेकिंग होता है, हर चीज़ का देखिए एक पूरा कह सकते हैं टाइमलाइन शिफ्ट होती है, टाइमलाइन बनती है एंड उस टाइमलाइन में देखिए जिस तरह से प्रोसेस पूरी क्रिएट हो रही है, बीच बीच में देखिए आपको बड़ी बड़ी खबरें निकल के आती है एंड वो खबरों के कारण एक मेजर इंपैक्ट पड़ता है स्टॉक पे। तो ये स्टॉक पे इंपैक्ट क्यों पड़ रहा है, because friends यहाँ पे खबरें बढ़िया है। अब क्या करने वाला है ब्लैक रॉक, सबसे पहले आप ये जान लीजिए। सो फ्रेंड्स ब्लैक रॉक के मुताबिक यहाँ पे जो खबर है उसके मुताबिक जो कंपनी के सीईओ है लैरी फिंक, उन्होंने साफ-साफ कहा है कि वो करीबन साढ़े सात सौ मिलियन डॉलर्स का निवेश कर सकते हैं TATA POWER के अंदर। जो एस्टिमेटेड वैल्यू लगाई जा रही है वो है करीबन 3,750 करोड़ से लगाकर 5,625 करोड़ रुपए। एंड फ्रेंड्स इतना बड़ा अमाउंट अगर कभी भी किसी कोई कंपनी में आएगा तो आप समझ के चलिए उस कंपनी की ग्रोथ को कोई नहीं रोक सकता, because इतना बड़ा कैश आना, इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट आना फ्रेंड्स ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। साफ साफ फ्रेंड्स इसका कहा गया है कि जो वैल्यूएशंस लगाई जा रही है TATA POWER की सब्सिडरी की, करीबन उसकी 35,000 करोड़ की वैल्यूएशंस है एंड उस पर करीबन साढ़े सात सौ मिलियन डॉलर का निवेश करने जा रहे हैं। एंड ये अपने आप में Fink was among the earliest champions of climate change and sustainability linked investment. देखिए जो इन्वेस्टमेंट आ रहा है वो कोई छोटा मोटा लार्ज मैनेजर नहीं है, लार्जेस्ट एसेट मैनेजर है ब्लैक रॉक, और इन्होंने सबसे पहले क्लाइमेट चेंज सस्टेनेबिलिटी लिंक जो इन्वेस्टमेंट होता है उसके ऊपर रिसर्च करी थी एंड काफ़ी जाना माना देखिए फॉरेन इन्वेस्टमेंट फंड है। सो ये बहुत बड़ा पैसा देखिए निवेश करने जा रहे हैं TATA POWER की रिन्यूएबल एनर्जी TPREL जो है इसके अंदर। एंड आप मान के चलिए ये इससे पॉजिटिव खबर कोई निकल के नहीं आ सकती है। एंड इसके अंदर दोस्तों आपको निवेश क्यों करना है, because देखिए सारे जो भी इवेंट्स हैं वो TATA POWER के पक्ष में आ रहे हैं। अब बात करते हैं कल के टारगेट्स के ऊपर। सो फ्रेंड्स देखिए जिस तेज़ी से स्टॉक काम कर रहा है वो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव दिखता है। बट इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट ये है कि देखिए आपको बने रहना है। जिन लोगों ने देखिए अपना पेशेंस रखा है लास्ट सिक्स मंथ्स उन्होंने काफ़ी बढ़िया कमाया। और अभी भी कहूँगा अगर आप पेशेंस रखेंगे तो ये तीन सौ रुपये का लेवल भी आपको दिखाएगा, देन साढ़े तीन सौ रुपये का लेवल भी दिखाएगा एंड हो सकता है आगे और भी लेवल्स दिखाए। तो जस्ट आपको रखना है वो है पेशेंस। तो आप टारगेट्स क्या होंगे कल के, देखिए जिस तरह से स्टॉक ने दो सौ पैंतीस रुपये का एक हर्डल शो किया, ये पहले भी किया था, ये जैसे ही क्रॉस होगा आप मान के चलिए टू फिफ्टी रुपीज़ के जोन बहुत इजीली आएंगे, लेकिन मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत यहाँ पे कंसोलिडेशन देखने को मिलेगा। तो कल का टारगेट दो रुपये का ही होगा with a stop loss of two hundred and twenty two. तो दो सौ बाईस के स्टॉप लॉस के साथ दो सौ पैंतीस रुपये का लक्ष्य यहाँ पे आप मान के चल सकते हैं। तो ये बात हो गई फ्रेंड्स TATA POWER के ऊपर। अब बात करते हैं Tata Motors के बारे में। सो फ्रेंड्स आज Tata Motors ने काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन करके दिखाया। हाँ, क्लोजिंग बढ़िया नहीं देखने को मिली, सिर्फ दो रुपये ऊपर बंद हुआ स्टॉक। बट मेनली एक बात आपने नोटिस करी होगी Tata Motors के अंदर आज कि जिस तरह से देखिए खराब रिजल्ट्स के बाद भी आपको स्टॉक ने एक बढ़िया तेज़ी दिखाई। शुरुआत में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पाँच सौ दस रुपये का हाई बनता हुआ देखने को मिला। ये पाँच सौ दस रुपये का हाई देखिए बहुत ज़्यादा खटक रहा है, बिकॉज इस लेवल से स्टॉक अब आपको देखने को मिलेगा around fourth time, yes if I am not wrong fourth time देखिए यहाँ से रिवर्स हो चुका है एंड लगातार आपको देखने को मिलेगा इस लेवल को क्रॉस नहीं कर पा रहा है। बट इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स ये कि देखिए खराब रिजल्ट्स आने के बावजूद आज देखिए बाजार में जिस तरह का एक इम्पैक्ट था, अब क्यों हुआ जो लोग नहीं समझ पाए आपको पहले एक बार वो बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा बाजार ने ये जो रिजल्ट्स थे बाजार को पता था कि ऐसे नतीजे निकल के आएंगे। अगर इससे बहुत ज़्यादा ख़राब निकल के आते तो आप मान के चलिए यहाँ से एक गिरावट बन सकती थी। बट जिस तरह से देखिए कंपनी का रेवेन्यू इंक्रीज होता हुआ देखने को मिला, कंपनी की डोमेस्टिक सेल्स आपको बढ़ती हुई देखने को मिली एंड सबसे बड़ी बात क्या है जो जे एल आर सेल है वो भी यहाँ पे बढ़िया रहती हुई देखने को मिली। एंड उन्होंने सबसे पहले जो कह सकता हूँ मैं कि रिजल्ट्स के बाद जो इंपॉर्टेंट रहता है वो रहता है मैनेजमेंट की कमेंट्री। एंड मैनेजमेंट ने दोस्तों जो यहाँ पे कमेंट्री करके दिखाई है, याद रखिएगा ये बहुत बड़ी बात है। मैनेजमेंट ने जिस तरह की फ्रेंड्स कमेंट्री दिखाई वो इंपॉर्टेंट क्यों है, बिकॉज कमेंट्री से पता चलता है कि देखिए कंपनी के आगे का हम क्या आउटलुक लगा के चलेंगे। तो फ्रेंड्स उन्होंने साफ-साफ कहा कि जे एल आर की जो, अ, यहाँ पे सेल्स है वो आगे बढ़ेगी, लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है सेमीकंडक्टर्स, सेमीकंडक्टर्स की जो शॉर्टेज है वो कम होती हुई देखने को मिलेगी और यहाँ पे एक रिकवरी आती हुई देखने को मिल सकती है from Q two F Y twenty two H two जो होता है। सो इंपॉर्टेंट क्या है देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जो कंपनी की कमेंट्री निकल के आ रही है इसका मुताबिक साफ साफ आपको देखने को मिलेगा, यानी आने वाले जो क्वार्टर्स रहेंगे वो बढ़िया रहते हुए देखने को मिल सकते हैं। एंड बढ़िया क्यों रहते हुए देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि सबसे बड़ी बात क्या है एक रिकवरी तो आ ही रही है लगातार। कंपनी के जो सेल्स का डेटा निकल के आया है, देखिए अक्टूबर मंथ में Tata Motors ऐसी अकेली कंपनी थी जिसने एक इतना बढ़िया रिकॉर्ड दिखाया एंड उन्होंने अपनी जो गाड़ियों की सेल्स थी वो काफ़ी ज़्यादा लार्जली इंक्रीज करती हुई देखने को मिली। तो ये जो दो-, दोस्तों सीरीज ऑफ इवेंट्स हो रहे हैं ये काफ़ी पॉजिटिव है। एंड अब यही माना जा रहा है कि जो फा जो कह सकते हैं वर्स्ट था वो बिहाइंड रह चुका है। सो फ्रेंड्स देखिए for Tata Motors the worst may be behind, इसका मतलब क्या है, देखिए इसका मतलब साफ-साफ यही देखने को मिलेगा कि जो बड़ी जो बढ़िया चीज़ें थी वो तो डेफिनेटली अभी तक आती हुई देखने को नहीं मिली, लेकिन जो बुरी चीज़ है वो होती हुई देखने को मिल चुकी है एंड अब इसको आपको पीछे छोड़ना चाहिए। अब इसके ऊपर देखिए आपको टिका नहीं रहना है, अब दूसरी चीज़ों के ऊपर फोकस करना है। एंड वही देखिए दूसरी तीसरी चीज़ें जो फोकस है कि यहाँ पे बढ़िया चीज़ें होती हुई देखने को मिल रही है। एक पॉजिटिव खबर आपको बताता हूँ कि जो यहाँ पे आ, हम कह सकते हैं कि टारगेट्स है, ब्रोकरेजेस के टारगेट्स है, वो फ्रेंड्स वापस से निकल के आए, जिसमें मॉर्गन स्टैनली हो गया, ये सब देखिए जो भी देखिए बड़े बड़े नाम है उन्होंने टारगेट अभी मेंटेन करके रखे। एक ब्रोकरेज फर्म के मुताबिक छः सौ पच्चीस रुपये का आपको लक्ष्य मान के चलने, मान के चलना चाहिए Tata motors के अंदर और बने रहना चाहिए। अभी तो देखिए यहाँ पे जिस तरह के टारगेट्स निकल के आ रहे हैं वो डेफिनेटली दोस्तों बहुत बढ़िया दिखते हैं एंड हो सकता है कि देखिए अचीव भी कर जाए, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन उनके लिए देखिए टारगेट से जो थोड़ा सा पेशेंस रखे। आज आपको देखने को मिल रहा है फोर्थ से थर्ड टाइम के आसपास देखिए उसी लेवल से यहाँ पे स्टॉक गिरा है। तो बहुत बार देखिए यहाँ पे लोग अपना पेशेंस खो देते हैं, लेकिन फ्रेंड्स अगर आप पेशेंस रखेंगे तो देखिए वो आपने रैली देखी है जो स्टॉक ने चलाई है दो सौ नब्बे रुपये से लगाकर देखिए आपको पाँच सौ तीस रुपये तक। तो ये सब कुछ देखिए होता हुआ देखने को मिलता है, बट वही कि जो पेशेंस रख पाता है, जो पेशेंस रख पाता है देखिए वो बढ़िया पैसा कमाता है, लेकिन जो नहीं रख पाता है देखिए वो यहाँ पे डेफिनेटली बाद में रोता रह जाता है। तो आपको देखिए ये सलाह है कि थोड़ा बहुत पेशेंस रखिए, कंपनी बढ़िया कर रही है, बढ़िया करेगी। हाँ रिजल्ट्स मुताबिक बढ़िया नहीं हुआ, लेकिन देखिए साफ साफ कंपनी के जो कमेंट्री निकल के आई है एंड टाटास के ऊपर आप डेफिनेटली विश्वास कर सकते हैं, they are trustworthy people, उन्होंने पहले भी जो कहा है वो करके दिखाया है। तो बिल्कुल आपको सलाह यही होगी बने रहना चाहिए। अब कल के टारगेट्स के बारे में बात कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स देखिए वहाँ पे लगता है मुझे Tata motors बढ़िया कर रहा है और बढ़िया करेगा भी आगे। एंड इंपॉर्टेंट क्या है कि यहाँ से जिन लेवल्स के आसपास Tata motors मिल रहा है ये बाइंग वाले लेवल्स है, यानी आज भी देखिए स्टॉक गिरा है जो पाँच सौ दस रुपये से, यानी एक मेजर हर्डल है, इसको एक बार क्रॉस कर जाए तो मान के चलिए यहाँ पे 525 से लगाकर 550 रुपये के लेवल आपको देखने को मिल जाएंगे। तो जिनके पास भी शेयर है बने रहना चाहिए। कल का टारगेट करीबन पाँच सौ रुपये का हो सकता है with a stop loss of four hundred and seventy five. तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना और चैनल से नहीं जुड़े हो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.